Hey guys, welcome to government jobs Gyan YouTube channel. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे NEET UG answer key 2023 challenge के न्यू नोटिफिकेशन के अपडेट के बारे में। जी हां दोस्तों, एनटीए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने NEET UG answer key 2023 challenge start कर दिया है। कैसे, कब और कहां से आप अपने क्वेश्चंस का आंसर चैलेंज कर सकते हो, पूरी जानकारी हम आपको स्टेप बाय स्टेप यहां पर देंगे। बस आपको इस वीडियो को स्किप किए बिना शुरू से लेकर एंड तक देखना है। उसके बाद वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कर दें, चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लें। तो गाइज, बिना कोई वक्त गंवाए चलिए शुरू करते हैं। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी वेबसाइट indsarkarinaukri.in के इस पेज का लिंक मिल जाएगा। यहां पर आपको NEET Answer Key Challenge 2023 की पूरी डिटेल प्रोवाइड करा दी गई है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने national eligibility entrance test NEET 2023 conduct किया था। यहां पर अप्लाई ऑनलाइन की डेट थी 6 मार्च 2023 से 6 अप्रैल 2023 के बीच। जी हाँ दोस्तों, इन डेट्स के बीच में कैंडिडेट्स ने अपने ऑनलाइन फॉर्म फिल किए थे। फिर उनका एग्जाम 7 मई 2023 को कंडक्ट कराया गया था, संडे के दिन। अब यहाँ पर NEET Answer Key Challenge start हो चुका है। आप 4 जून 2023 से 6 जून 2023 मध्य रात्रि तक आंसर की में चैलेंज कर सकते हो अपने क्वेश्चन के आंसर्स। आपको इस पेज को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, इंपॉर्टेंट लिंक सेक्शन में आकर NEET Answer Key Challenge 2023 notification के इस लिंक पर क्लिक करके नीट के जो ये आंसर की का चैलेंज हुआ है स्टार्ट, यहाँ से आप पूरी डिटेल चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर प्रोविजनल आंसर की के लिए आप चैलेंज की पूरी डिटेल इस नोटिफिकेशन में से चेकआउट कर सकते हो। नीट यूजी 2023 में 20,87,449 कैंडिडेट ने पार्टिसिपेट किया है। 4097 अलग अलग सेंटर्स पर कैंडिडेट ने इस एग्जाम में पार्टिसिपेट किया है। 499 सिटीज के अंतर्गत यहाँ पर 14 सिटीज आउटसाइड इंडिया, जिनमें भी यहाँ पर, जी हाँ दोस्तों, भारत से बाहर भी 14 सिटीज के अंतर्गत नीट यूजी 2023 में कैंडिडेट ने पार्टिसिपेट किया था। 7 मई 2023 संडे के दिन को दोपहर 2 बजे से 5:20 के बीच में आपका नीट यूजी 2023 एग्जाम कंडक्ट हुआ था। अब यहाँ पर नीट यूजी 2023 की प्रोविजनल आंसर की की scan image, OMR answer sheet और रिकॉर्डेड रेस्पॉन्स की यहाँ पर नीट यूजी 2023 की आंसर शीट रिलीज हो चुकी है। आप यहां से चेकआउट कर सकते हो। गाइज, यहां पर प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर, जी हां दोस्तों, प्रत्येक क्वेश्चन का रेस्पॉन्स चैलेंज करने के लिए आपको 200 रुपये फीस के रूप में जमा कराने होंगे, जो कि नॉन रिफंडेबल होगी। यहां पर आंसर की में चैलेंज 4 जून 2023 से 6 जून 2023 के बीच में होगा। रात 11:50 तक 6 जून 2023 तक आप आंसर की में चैलेंज कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको इस नोटिफिकेशन में पूरी डिटेल प्रोवाइड करा दी गई है।
यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन फीस नॉन रिफंडेबल है। 200 रुपये फीस यहाँ पर आपको प्रत्येक आंसर के चैलेंज के लिए जमा कराने होंगे और अगर आपका आंसर राइट आता है तो फिर आपको 200 रुपये यहाँ पर रिफंड कर दिए जाएंगे और अगर आपका चैलेंज यहाँ पर रॉन्ग जाता है तो फिर आपके 200 रुपये यहाँ पर वापस नहीं किए जाएंगे। आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू ये 200 रुपये का प्रति क्वेश्चन के आधार पर अपना पेमेंट करके आंसर्स में चैलेंज कर सकते हो। उसके बाद यहीं पर ही आपको हमारी वेबसाइट के इसी पेज पर NEET Answer Key Challenge 2023 का लिंक दिया गया है। इस लिंक पर क्लिक करके आप अपने क्वेश्चन के आंसर चैलेंज कर सकते हो। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह से पोर्टल खुल जाएगा। ये एनटीए का आंसर की चैलेंज का ऑफिशियल पोर्टल है। यहाँ से आप, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन प्रोवाइड कराए गए हैं। आप यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड के थ्रू लॉगिन कर सकते हो या फिर आप एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ के थ्रू यहाँ पर लॉगिन कर सकते हो। अगर आप एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड के थ्रू लॉगिन करना चाहते हो अपने डैशबोर्ड में, आपको अपने डैशबोर्ड में जाकर ही आंसर्स का चैलेंज करना होगा। तो यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड या सिक्योरिटी पिन एंटर करना है और फिर साइन इन बटन पर क्लिक करके अपने डैशबोर्ड में साइन इन कर लेना है। और अगर आप यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ के थ्रू लॉगिन करना चाहते हो तो फिर आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर एंटर करना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ इस कैलेंडर में से सिलेक्ट कर लेनी है, या सिक्योरिटी पिन यहाँ पर एंटर करना है और साइन इन बटन पर क्लिक करके अपने डैशबोर्ड में साइन इन कर लेना है। आपका डैशबोर्ड यहाँ पर साइन इन करने के बाद कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको view slash challenge answer key link दिया गया है, आपको click to view challenge answer key इस लिंक पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर आप जिस क्वेश्चन के लिए अपना रेस्पॉन्स क्लेम करना चाहते हो उसके सामने चेकबॉक्सेस को ओके कर दें। यहाँ पर आपको सभी क्वेश्चंस प्रोवाइड कराए गए हैं 1 2 3 4 5 6 करके। यहाँ पर आपको 200 क्वेश्चंस की पूरी लिस्ट प्रोवाइड कराई गई है। आप जिस भी क्वेश्चन में, जी हाँ दोस्तों, आप जिस भी क्वेश्चन में चैलेंज करना चाहते हैं उसके सामने के चेकबॉक्स को ओके कर दें और फिर यहाँ पर सेव your claim इस ऑप्शन पर क्लिक करें। उसके बाद आपको फीस जमा करानी होगी। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको 200 रुपये यहाँ पर फीस का अमाउंट जमा कराना होगा। तो दोस्तों ऐसे यहाँ पर आप किसी भी पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए क्लेम कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको, जी हाँ दोस्तों, यहीं पर ही आपको आपकी view and challenge OMR sheet भी प्रोवाइड कराई गई है। आप click to view and challenge OMR इस सीट को चेकआउट कर सकते हो। इस लिंक पर क्लिक करके आप अपनी OMR sheet यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। आपने किस क्वेश्चन का कौन सा आंसर आपने फिल किया है आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो और फिर इनके अकॉर्डिंग आप जिस क्वेश्चन का चैलेंज करना चाहते हो उसका आंसर चैलेंज कर सकते हो। आप यहाँ पर click here to view and challenge recorded OMR इस लिंक पर क्लिक करके भी अपना आंसर्स का चैलेंज यहाँ पर कर सकते हो।
तो दोस्तों ऐसे आप NEET UG answer की 2023 के लिए अपने क्वेश्चन आंसर चैलेंज कर सकते हो। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.